हेलो दोस्तों, welcome to study universe, Madhya Pradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे madhyapradesh weekly current affair यानी मध्यप्रदेश साप्ताहिक करंट अफेयर के बारे में, जो है 21 से 31 मई के बीच जितने भी मध्यप्रदेश से रिलेटेड या इंडिया और वर्ल्ड से रिलेटेड इंपॉर्टेंट GK करंट अफेयर के क्वेश्चन जितने भी बने हैं उनके बारे में बात करेंगे। दोस्तों ये ये वीडियो आपके सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम यानी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वीडियो को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है, जिसमें हमने टॉप 40 से ज़्यादा क्वेश्चंस लिए हैं। इसकी पीडीएफ और हमसे जुड़ने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, वहां से आप हमें फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत गौर से देखें, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। पहला क्वेश्चन है, विश्व उच्च रक्तचाप दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 17 मई को विश्व उच्च रक्तचाप मनाया जाता है, यानी वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे सेलिब्रेटेड कब किया जाता है? तो 17 मई को वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे सेलिब्रेट किया जाता है। दोस्तों इस बार इसकी थीम रखी गई थी measure your blood pressure control it live longer, ये थीम रखी गई थी इस दिवस की। बेंजामिन नेतन्याहू किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? तो यह है इजराइल। ये इजराइल के प्रधानमंत्री बने हैं। Benjamin Netanyahu has become the prime minister of which country? तो ये है इजराइल। दोस्तों बात आई है इजराइल की, तो आपको यहाँ की कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सबसे पहले आपको मैप में बता दें इजराइल के बारे में। तो ये आप देख पा रहे होंगे, ये है इजराइल। इजराइल की राजधानी है जेरूसलम। इजराइल के राष्ट्रपति हैं राउवेन रिवलिन। इजराइल के प्रधानमंत्री जो हाल ही में बने हैं ये हैं बेंजामिन नेतन्याहू और यहाँ की करेंसी है न्यू शेकेल। तो ये इतना आपको इजराइल के बारे में याद रखना है और आपको मैप में इसकी लोकेशन के बारे में जरूर याद होना चाहिए। इससे दोस्तों आपको एक रफ आइडिया हो जाता है। इसके अलावा आपके जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट रहते हैं, जो भी कंफ्यूजन रहती है, मैप के द्वारा आपका इस, इन सभी कंफ्यूजन का निदान हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, वर्ल्ड म्यूजियम दिवस कब मनाया जाता है? यानी विश्व संग्रहालय दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 18 मई को वर्ल्ड म्यूजियम डे सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार इसकी थीम रखी गई थी museums for equality, diversity and inclusions. तो ये थीम आपको याद रखना है। दोस्तों आजकल थीम पर ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मध्यप्रदेश के किस संभाग में कोरोना अपडेट जानकारी और आंकड़े उपलब्ध कराने वेबसाइट जारी की जा रही है? तो ये है सागर संभाग। मध्यप्रदेश की सागर संभाग में कोरोना अपडेट जानकारी और आंकड़े उपलब्ध कराने वेबसाइट बनाई जा रही है। दोस्तों अभी इस वेबसाइट का काम पूरा नहीं हुआ है, जैसे ही पूरा होगा आपके सामने मैं लाकर पेश कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत देश को कितने वर्ष के लिए डब्ल्यू एच ए का अध्यक्ष चुना गया है? तो यह है एक वर्ष के लिए। दोस्तों जैसे डब्ल्यू एच ओ है ना, इसी की एक संस्था है, यानी इसकी जो असेंबली है उसे कहा जाता है वर्ल्ड हेल्थ असेंबली या डब्ल्यू एच ए।
और इस इसका अध्यक्ष भारत को एक वर्ष के लिए चुना गया है। तो आपको इतना याद रखना है। दोस्तों आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें, इसके अध्यक्ष भारत देश को चुना गया है, लेकिन जो व्यक्ति हैं वो है डॉक्टर हर्षवर्धन, जो वर्तमान में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं भारत सरकार में। इन्हें डब्ल्यू एच ए का अध्यक्ष चुना गया है और अध्यक्ष देश चुना गया है भारत को। तो ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, आपको याद रखने हैं और एक वर्ष के लिए अध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश किस राज्य ने प्रवासी मजदूरों का चरण पादुका पहल शुरू की है? तो ये हमारा प्यारा मध्यप्रदेश है, जिसमें प्रवासी मजदूरों को चरण पादुका पहल शुरू की गई है। यानी नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, which state has launched Charan Paduka initiative to migrant labours? तो ये है मध्य प्रदेश। नेक्स्ट है, किस राज्य ने कोविड नाइन्टीन रोगियों को अस्पताल में वीडियो कॉलिंग और टीवी की सुविधा देने का निर्णय लिया है? Which state has celebrated provide video calling, यहाँ पर दोस्तों वीडियो कॉलिंग है, कॉलिंग का क्या हो गया यहाँ पे, video calling and TV TV facility to COVID nineteen patient in the hospital. तो ये है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य ने ऐसी व्यवस्था की है कि रोगियों को अस्पताल में ही वीडियो कॉलिंग और टीवी की सुविधा प्रदान की जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, केंद्र द्वारा जारी कचरा मुक्त शहरों की लिस्ट में मध्य प्रदेश के किस शहर को फाइव स्टार रेटिंग मिली है? तो ये दोस्तों हमारा प्यारा इंदौर है, जो भारत में स्वच्छता में पहले नंबर पर है। इसे हाल ही में कचरा मुक्त शहरों की लिस्ट में मध्य प्रदेश की ओर से फाइव स्टार रेटिंग दी गई है। अब दोस्तों आपको बता दें मध्य प्रदेश की कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट की, तो मैं तो इस बार दोस्तों मैं आपको विद मैप के साथ इंदौर के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी लोकेशन की। तो ये आप देख रहे होंगे लोकेशन इंदौर की, ये इंदौर की लोकेशन है, यहाँ पर इंदौर जिला स्थित है। पहला इसका इंपॉर्टेंट फैक्ट है, मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी और मिनी मुंबई के नाम से इंदौर को जाना जाता है। मध्य प्रदेश की मौसम वेधशाला और सोयाबीन अनुसंधान केंद्र भी इंदौर में ही स्थित है। लेजर किरण परमाणु ऊर्जा संस्थान भी इंदौर में ही स्थित है। मध्य प्रदेश का राज्य आयोग और वित्त आयोग भी इंदौर में ही स्थित है। भीमराव अंबेडकर की जन्म स्थली जो महू है, यह भी इंदौर में ही स्थित है। यहीं सर्वप्रथम पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू की गई थी। तो इतने फैक्ट आपको इंदौर जिले के बारे में याद रखने हैं। नेक्स्ट है, सरकार द्वारा पीएफ में कितने प्रतिशत की कटौती की गई है? तो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा पीएफ में दो प्रतिशत की कटौती की गई है। दोस्तों आपको बता दें, यह सबसे पहले तो पीएफ का फुल फॉर्म बता दें, तो पीएफ का फुल फॉर्म होता है प्रोविडेंट फंड। दोस्तों पहले यह बारह प्रतिशत हुआ करता था, अब गवर्नमेंट यानी केंद्र सरकार के द्वारा दो प्रतिशत की कटौती की गई है, यानी अब दस प्रतिशत पीएफ कटेगा जिन व्यक्तियों की पीएफ कटते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, मध्य प्रदेश के किन जिलों को टिड्डियों ने हमला किया है? तो दोस्तों सबसे पहले मध्य प्रदेश के उज्जैन, शाजापुर, आगर जिलों में, इन जिलों में टिड्डियों के द्वारा हमला किया गया है। वैसे तो पूरे मध्य प्रदेश में टिड्डियों ने हमला किया है, लेकिन उज्जैन, शाजापुर, आगर, मालवा में टिड्डियों ने ज्यादा हमला किया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल द्वारा जारी रैंक में दिल्ली के इंदिरा गांधी एयरपोर्ट को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका सही ऑप्शन है सेवनटीन्थ, यानी सत्रहवां स्थान दिल्ली के इंदिरा गांधी एयरपोर्ट को दिया गया है। दोस्तों पहला जो स्थान है वह अटलांटा और सेकंड प्लेस पर है बीजिंग एयरपोर्ट। दोस्तों आपको बता दें सत्रहवां स्थान दिया गया है 2020 में। इससे पहले 2019 में दिल्ली का स्थान था बारहवां, यानी पांच स्थान फिसलकर दिल्ली सत्रहवें स्थान पर आ गया है 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री वय वंदन योजना कब तक के लिए बढ़ाई गई है? तो ये 2023 तक के लिए प्रधानमंत्री वय वंदन योजना बढ़ाई गई है। दोस्तों आपको बता दें इसके तहत जमा धनराशि बुजुर्गों के लिए दी जाती है, जिसमें चार दशमलव सात दशमलव चार प्रतिशत का ब्याज मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जिले में जनजाति महोत्सव जोहर का आयोजन किया गया है? तो यह है मध्य प्रदेश का सागर जिला, जिसमें जनजाति जोहर महोत्सव का ऑनलाइन आयोजन किया गया है। दोस्तों अब बात आई है सागर की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें तो मध्य प्रदेश के मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है सागर जिले की। सागर को भारत का हृदय भी कहा जाता है। मध्य प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में ही स्थित है। सती प्रथा का प्रथम उल्लेख एरण जो सागर में ही स्थित है यहाँ पर मिलता है। नापतोल प्रशिक्षण संस्थान और स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स सागर में ही स्थित है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य नौरादेही अभ्यारण्य सागर में ही स्थित है। बीना तहसील में ऑयल रिफाइनरी लगाई गई है। इसके अलावा बीना में कीटनाशक संयंत्र भी लगाया गया है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट मैंने आपको सागर जिले के बारे में बताए। आपको इसकी लोकेशन के बारे में याद रखना है और इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आपको याद रखना है। इनमें से आपके एग्जाम में कोई ना कोई इंपॉर्टेंट फैक्ट पूछा जा सकता है। जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे हैं दोस्तों वो आप इंग्लिश पढ़ के देख सकते हैं। वीडियो को पॉज करके देखें और पूरे फैक्ट जरूर पढ़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे यूके पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये है विनय बधवार, जिन्हें यूके पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों आपको बता दें विनय बधवार भारत के प्रमुख हाइड्रोग्राफर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व मेट्रोलॉजिकल डे कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 20 मई को विश्व मेट्रोलॉजिकल डे मनाया जाता है। दोस्तों आपको बता दें इस बार इसकी जो थीम रखी गई थी मेजरमेंट फॉर ग्लोबल ट्रेड, इसकी थीम रखी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, हाल ही में किसे नाबार्ड का अध्यक्ष चुना गया है? तो गोविंद राजुलू को नाबार्ड का अध्यक्ष चुना गया। दोस्तों बात आई है नाबार्ड की, तो आपको इसके बारे में बता दें नाबार्ड का full form National Bank of for Agriculture Rural Development होता है। नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई 1982 में की गई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है और चेयरमैन है गोविंद राजलू, जिन्हें हाल ही में बनाया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, मध्य प्रदेश तुलसी साहित्य अकेडमी द्वारा ऑनलाइन कवि सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये भी सागर में ही किया गया है। मैंने आपको सागर के इंपोर्टेंट फैक्ट पहले ही बता दिए हैं, तो ये भी क्वेश्चन आपको मोस्ट आईएमपी बन जाता है क्योंकि ये तुलसी साहित्य अकेडमी द्वारा ऑनलाइन सम्मेलन आयोजित किया गया है। क्वेश्चन है, माखनलाल चतुर्वेदी पत्रकारिता और संचार विश्वविद्यालय का कुलपति हाल ही में किसे बनाया गया है? तो ये है संजय द्विवेदी को। माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता और संचार विश्वविद्यालय जो भोपाल में स्थित है, इसका कुलपति संजय द्विवेदी को बनाया गया। अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया जाता है? तो इक्कीस मई को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाया जाता है। है दीदी वाहन पहल की शुरुआत किस जिले से हुई है? तो यह है झाबुआ। दीदी वाहन पहल की शुरुआत झाबुआ जिले से की गई है। दोस्तों बात आई है झाबुआ की, तो आपको मैप में सबसे पहले इसकी लोकेशन बता दें तो आप देख पा रहे होंगे ये है झाबुआ की लोकेशन मध्य प्रदेश के मैप में। अब इसकी कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में जानते हैं। तो भारत का प्रथम आदिवासी शोध संचार केंद्र झाबुआ में ही स्थापित किया गया था। झाबुआ में रॉक फास्फेट डोलोमाइट प्रमुखता से पाया जाता है। भगोरिया हाट यहीं पर लगाया जाता है। विश्व की पहली भीली फिल्म फैसला झाबुआ में ही बनाई गई थी। मेघनगर औद्योगिक केंद्र भी झाबुआ में ही स्थित है। तो दोस्तों ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट मैंने आपको झाबुआ के बारे में बताए हैं। आपको इनमें से क्वेश्चन बनते हैं और यहीं से क्वेश्चन बनते हैं, तो ये फैक्ट आपको याद रखने हैं। कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। इस बार इसकी थीम थी our solutions are in the in nature. तो ये थीम आपको याद रखनी है, जैसा मैंने पहले बताया है। दोस्तों थीम से रिलेटेड क्वेश्चन आजकल एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, तो आपको इसकी थीम याद रखनी है। थीम है our solutions are in nature. Bharat व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण निर्माता देशों में किस स्थान पर है? तो भारत दूसरे स्थान पर है व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण यानी पीपीई किट निर्माण में। दोस्तों इससे पहले चीन का पहला स्थान है। क्वेश्चन है, हाल ही में किस उत्पादन में विश्व में शीर्ष पाँच देशों में जगह बनाई है भारत ने? तो ये है शहद उत्पादन में। शहद उत्पादन में भारत ने शीर्ष पाँच देशों में अपनी जगह बनाई है। दोस्तों आपको बता दें, केंद्रीय कृषि और कल्याण विभाग के द्वारा यह जानकारी दी गई थी, जिसके मंत्री हैं नरेंद्र सिंह तोमर। दोस्तों 2005 की तुलना में भारत में अब 242% की बढ़ोतरी शहद के उत्पादन में की गई है। तो ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन बन जाता है, आपको याद रखना है। क्वेश्चन है, कौन सी भारतीय सेना को खत्म करके आर्म्ड रेजिमेंट में बदला जाएगा? तो घुड़सवार सेना, भारत की घुड़सवार सेना को खत्म करके आर्म्ड रेजिमेंट में बदला जाएगा। दोस्तों जैसा कि आपको शायद नॉलेज ना हो, लेकिन भारत में घुड़सवार सेना भी थी।
क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में श्रम सिद्धि अभियान शुरू किया गया है? तो ये हमारा मध्य प्रदेश है जिसमें श्रम सिद्धि अभियान शुरू किया गया है। दोस्तों यह अभियान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह द्वारा शुरू किया गया है। मध्य मजबूरों मध्य प्रदेश के मजदूरों को जॉब कार्ड बनवाना और रोजगार उपलब्ध कराने के लिए यह श्रम सिद्धि अभियान शुरू किया गया है। दोस्तों इससे रिलेटेड जो भी और इम्पोर्टेंट फैक्ट है वो मैं आपको मई का जो करंट इवेंट का वीडियो होगा उसके बारे में बताऊंगा, तो वो वीडियो भी देखना आप ना भूलें। इसके कुछ दिन बाद ही वो वीडियो लॉन्च हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, हाल ही में किस देश ने ओपन स्काई ट्रीटी से हटने का प्रस्ताव पारित किया है? तो ये है यूएसए, यानी यूनाइटेड स्टेट अमेरिका ने ओपन स्काई ट्रीटी से हटने का प्रस्ताव पारित किया है। अब दोस्तों ये ओपन स्काई ट्रीटी है क्या, सबसे पहले आपको इसके बारे में बता दें। तो रूस, यूके, फ्रांस और यूरोपीय देशों ने, इसके अलावा यूएसए ने एक ट्रीटी यानी समझौता पारित किया था जिसमें जो जो भी देश है उनकी सैन्य गतिविधियों के बारे में जानकारी उपलब्ध करना है। यानी जैसे अमेरिका है वह अपना एक विमान रूस के ऊपर ओपन बिना हथियार के ओपन में फ्लाई करेगा और वहां पर देखेगा कि रूस कहीं कोई सैन्य गतिविधि तो नहीं कर रहा है, कहीं कोई परीक्षण तो नहीं कर रहा है। इसे ओपन स्काई ट्रीटी कहा गया था, जिससे हटने का प्रस्ताव हाल ही में यूएसए ने पारित किया है। अब बात आई है यूएसए की, तो आपको इसके बारे में बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है यूनाइटेड स्टेट अमेरिका, इसकी राजधानी है वॉशिंगटन डीसी, जिसे कौन नहीं जानता है। राष्ट्रपति है डोनाल्ड ट्रंप, ये तो और चर्चित इंसान है डोनाल्ड ट्रंप। और इस यहाँ की मुद्रा है डॉलर, अमेरिकी डॉलर। तो आपको इतना यूएसए के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, विश्व कछुआ दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 23 मई को विश्व कछुआ दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। दोस्तों इस दिवस की शुरुआत 2000 वर्ष 2000 में की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जिला मनरेगा के अंतर्गत कार्य देने वाला पहले स्थान पर है? तो इसका सही ऑप्शन है बालाघाट जिला। मध्य प्रदेश में बालाघाट जिला मनरेगा के अंतर्गत कार्य देने वाले जिलों में पहले स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने हाल ही में खेलों को उद्योग का दर्जा दिया है? तो ये है मणिपुर। मणिपुर राज्य ने हाल ही में खेलों का उद्योग का दर्जा दिया है। दोस्तों बात आई है मणिपुर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। मैंने यहाँ पर मैप की फोटो अपलोड नहीं की पाई कर पाई है, तो दोस्तों ऐसे ही आपको मणिपुर के बारे में बता दूं। मणिपुर की गठन 21 जनवरी 1972 में किया गया था। यहाँ के राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला, मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह जो भाजपा से हैं। यहाँ पर विधानसभा सीटें हैं 60। दोस्तों यहाँ पर राज्यसभा की एक सीट है और लोकसभा की दो सीटें हैं। तो आपको इतना मणिपुर के बारे में याद रखना है। मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। हाल ही में बलबीर सिंह सीनियर का निधन हुआ। ये किस खेल के प्रसिद्ध खिलाड़ी थे? तो ये हॉकी के बहुत प्रसिद्ध खिलाड़ी थे, इनका हाल ही में निधन हुआ है।
क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में जल संरक्षण के लिए वन विभाग द्वारा कैंपा फंड से कितने रुपए की राशि ली गई है? तो ये 35 से 50 करोड़ के रुपए के बीच की राशि जल संरक्षण के लिए वन विभाग के द्वारा कैंपा फंड से ली गई है मध्य प्रदेश में। क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने माउंट एवरेस्ट को नापा है? तो यह है चीन। हाल ही में चीन ने माउंट एवरेस्ट को नापा है। तो दोस्तों इसके अनुसार जो चीन माउंट एवरेस्ट की जो हाइट है वह घटकर 8,844 मीटर हो गई है, जबकि वास्तविक ऊंचाई जिसे नेपाल ने नापा था वह थी 8,848 मीटर। तो 4 मीटर घटकर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई चीन के द्वारा बताई गई है। क्वेश्चन है, हाल ही में ओला ने किस इलेक्ट्रिक मोटर वाहन कंपनी को खरीदा है? तो एयरटेगो कंपनी को ओला ने खरीदा है हाल ही में। दोस्तों यह डील 700 करोड़ रुपए में की गई है। एयरटेगो नीदरलैंड की इलेक्ट्रिक मोटर वाहन कंपनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैचअप नाम की कॉलिंग एप्लीकेशन किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो फेसबुक के द्वारा कैचिंग कैचअप नाम की कॉलिंग एप्लीकेशन लॉन्च की गई है। दोस्तों इसके अलावा फेसबुक के द्वारा एक और एप्लीकेशन लॉन्च की गई है जो है म्यूजिक मेकिंग ऐप, जिसका नाम है कोलैब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने एआई क्षमताओं में सुधार के लिए इन्वेंटर ऑफ द ईयर के खिलाफ, ये दोस्तों यहाँ पर के खिताब है, के खिताब से नवाजा गया है। तो दोस्तों ये हैं राजीव जोशी, जिन्हें एआई क्षमताओं में सुधार के लिए इन्वेंटर ऑफ द ईयर के खिताब से नवाजा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में श्यामला भावे का निधन हुआ, ये कौन थी? तो ये एक महान संगीतज्ञ थी जिनका हाल ही में निधन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लॉन्च हुआ brand fresh F R S H किसका है? तो ये सलमान खान का नया ब्रांड है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक का अध्यक्ष किसे चुना गया है? दोस्तों मार्कोस ट्रायजो को न्यू डेवलपमेंट बैंक का अध्यक्ष चुना गया है। दोस्तों आपको बता दें ये जो ब्रिक्स देश हैं उनका ये बैंक है, यानी ब्रिक्स में कौन-कौन सी कंट्री है आपको पता होना चाहिए। तो ब्रिक्स में भारत, ब्राजील, चाइना, रसिया और साउथ अफ्रीका ये ब्रिक्स कंट्री हैं और इन्हीं का एक बैंक है जिसका नाम है न्यू डेवलपमेंट बैंक, जिसका अध्यक्ष मार्कोस ट्रायजो को चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, वायुसेना द्वारा समस्त अभ्यास कितने समय तक के लिए रोक दिए गए हैं? तो छह महीने तक के लिए वायुसेना द्वारा अपने समस्त अभ्यास रोक दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, अंतर्राष्ट्रीय माहवारी स्वच्छता दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक अट्ठाईस मई को अंतर्राष्ट्रीय माहवारी स्वच्छता दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की है 21 से 31 मई के बीच जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है उनके बारे में। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल Studyuniverse को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों हमें एक टाइपिस्ट और जो भी टीचर हैं जो हमसे जुड़ना चाहते हैं या पढ़ाना चाहते हैं वो हमें इस आईडी पर अपना रिज्यूम सेंड कर सकते हैं। जो भी होगा हम इस आईडी पर बात करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।